हेलो गाइस, नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे गोरा रंग प्राप्त करने के बारे में, गोरा त्वचा प्राप्त करने के बारे में। दोस्तों आप मेरे वीडियो अंत तक देखिए। इस वीडियो में हम कुछ ऐसे टिप्स बताएंगे जिसके मदद से आप चंद दिनों में आप अपने गोरा रंग और सुंदर त्वचा पा सकते हैं। आज का दौर फैशन का दौर है तथा हर व्यक्ति सुंदरता की ओर दौड़ दौड़ में शामिल होना चाहता है। वैसे तो सुंदरता कोई पैमाना नहीं होता, लेकिन फिर भी कई बार सुंदरता को रंग से जोड़ दिया जाता है। गोरा रंग दिखने में बहुत खूबसूरत लगता है, वह हर व्यक्ति की पर्सनालिटी में चार चांद लगा देता है। इसलिए गोरे व्यक्ति को देखकर लोग बहुत ही जल्दी प्रभावित हो जाते हैं। रंग के वजह से ही व्यक्ति का आत्मविश्वास भी कई बार बढ़ जाता है। यही वजह है कि हर व्यक्ति आज के समय में अपना रंग गोरा और साफ चाहता है, परंतु आधुनिकता के दौर में प्रदूषण भरा वातावरण और गलत जीवन शैली के कारण लोगों की त्वचा का रंग सांवला और काला पड़ जाता है। अब गोरे रंग की चाहत में कई लोग बाजार में उपलब्ध कैमिकल युक्त प्रोडक्ट का इस्तेमाल करते हैं, जिसकी वजह से कई बार उनके चेहरे पर रिएक्शन हो जाता है और रंग भी साफ नहीं हो पाता। यदि आप भी अपना रंग गोरा करने में जुटे हुए हैं और अब तक सफल नहीं हो पाए हैं तो निराश होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आज हम आपको बताएंगे कुछ ऐसे घरेलू उपाय जिनके इस्तेमाल करके आप बड़ी किफ़ायती तरीके से अपने घर बैठे बैठे ही अपनी त्वचा का रंग निखार पाएंगे, वे भी किसी भी एलर्जी रिएक्शन के बिना। तो, तो देर किस बात के, चलिए जानते हैं गोरा रंग प्राप्त करने के घरेलू उपाय। टिप्स नंबर वन, टमाटर और हल्दी से चमकाए अपना रंग। टमाटर त्वचा और सेहत दोनों के लिए फ़ायदेमंद होता है। टमाटर में vitamin A, vitamin C, vitamin E जैसे कई पोषक तत्व पाए जाते हैं। टमाटर में मौजूद विटामिन ई और विटामिन सी त्वचा को गोरा बनाते हैं। इसके अलावा हल्दी की बात करें तो यह एंटीबायोटिक होती है, इसलिए आज भी रंग गोरा करने के लिए शादी से पहले दूल्हा दुल्हन को हल्दी लगाई जाती है। रंग गोरा करने के लिए टमाटर और हल्दी बहुत ही अच्छा उपाय है। यदि आप भी गोरा होना चाहते हैं तो इसके लिए एक टमाटर ले, उसे बीच में से काट ले। अब कटे हुए टमाटर पर एक चुटकी हल्दी डालकर अपने चेहरे पर अच्छे से पंद्रह मिनट तक रगड़े। पंद्रह मिनट के बाद चेहरे को साफ पानी से धो ले। इस नुस्खे का उपयोग लगभग एक से दो महीने तक करें, आपका अपना रंग निखरा और गोरा दिखने लगेगा। दोस्तों अगर मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि ऐसा ही घरेलू टिप्स हम आप तक लाते रहते हैं जिसका किसी प्रकार के आपके स्किन पर रिएक्शन नहीं होता है। Thanks for watching दोस्तों, मेरा वीडियो को अभी ही अपने चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, अभी करिए।